मालदा डिवीजन के यात्रियों के लिए आ चुकी है एक बड़ी खबर और इस अपडेट में हम बात करेंगे। न केवल ट्रेनों की रफ्तार बढ़ेगी बल्कि ट्रेनों की संख्या में भी इजाफा होगा। इस अपडेट में हम बढ़ेंगे आगे, उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। दरअसल भागलपुर दुमका रेलखंड पर आने वाले कुछ दिनों में ट्रेनों की सेवाएं बढ़ाई जा सकती है। हालांकि इस बारे में अभी तक डिवीजन के अधिकारियों के पास कोई भी औपचारिक पत्र यानी कि नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। भागलपुर से दुमका होते हुए लंबी दूरी की ट्रेनें भी बढ़ सकती है। बताया जा रहा है कि जमालपुर में दूसरा सुरंग चालू हो जाने के बाद मुंगेर रेल पुल होकर ट्रेन सेवाएं बढ़ाई जा सकती है। मुंगेर के रास्ते कई ट्रेनें अब भी चल रही हैं, लेकिन इस रास्ते से आने वाले समय में ट्रेनों की संख्या के साथ साथ कुछ अन्य ट्रेनों का संचालन भी देखने को मिलेगा। मध्य रेलवे क्षेत्र से मुंगेर होते हुए वैसी ट्रेनें दी जा सकती है जो कि झारखंड को जोड़ेगी और अभी जो ट्रेनें चल रही है वह क्यूल झाझा होकर ही चलती है। मुंगेर रेल पुल बनने के बाद और इस रास्ते से अब ट्रेनों की मांग तेज हो चुकी है। अगरतला से देवघर के लिए ट्रेन चलाई जा रही है। भागलपुर बाड़ाहाट बांका होकर यह ट्रेन चलती है और ऐसे में यह ट्रेन सप्ताह में केवल एक दिन चलती है। वहीं गोड्डा से भागलपुर क्यूल होते हुए एक हमसफर एक्सप्रेस ट्रेन चलती है जो कि दिल्ली तक जाती है। गोड्डा से एक ट्रेन रांची के लिए चल रही है और यह ट्रेन सप्ताह में तीन दिन चलती है। हालांकि पूर्व मध्य रेलवे की ओर से यह ट्रेन भागलपुर से रांची के लिए चलती थी और इस ट्रेन को एक्सटेंशन कर गोड्डा तक चलाया गया। उम्मीद करते हैं कि रेलवे जिस कदर अब फैसिलिटी को बढ़ाने में मदद कर रही है, तो ऐसे में उम्मीद करते हैं कि पैसेंजरों के लिए कुछ और भी नई ट्रेनों का विकल्प तलाशेगी। साथ ही इस रूट पर ट्रेनों की बहुत ज़्यादा ही ज़रूरत है क्योंकि पैसेंजरों की वेटिंग लंबी होती जा रही है और पैसेंजरों को सुविधाएं बेहतर मिलने के लिए इस रूट पर न केवल ट्रेनों की संख्या बढ़नी चाहिए बल्कि इस रूट पर ट्रेनों की रफ्तार भी बढ़नी चाहिए। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं। साथ ही हमारे चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। लगातार आपके रेल क्षेत्र से हम लेटेस्ट खबरों का अपडेट लाते रहते हैं। यह कैसा लगा अपडेट कमेंट कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें।